Hi friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे सितोपलादि चूर्ण। सितोपलादि चूर्ण कोई भी श्वास का प्रॉब्लम है उसमें रामबाण होता है, यानी सर्दी जुकाम कैसा भी हो ये बहुत ही फ़ायदा करता है। या आपको कोई भी एलर्जी हो, जैसे श्वास का एलर्जी हो या मौसम चेंज हो रहा है उसमें बहुत ये फ़ायदा करता है, या भूख कम लग रही है उसमें भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। और ये टेस्ट में बहुत ही अच्छा लग रहता है और कोई भी एज का ले सकता है इसको। और ये केवल पांच चीज़ों से बनता है फ्रेंड्स, और कुछ चीज़ों तो कुछ चीज़ तो घर में ही उपलब्ध है। और इसको कैसे खाया जाता है यानी कैसे यूज़ किया जाता है उसको भी मैं बताऊंगी। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने बेइंग मशीन ले लिया है। अगर आपके पास बेइंग मशीन नहीं है और लेना चाहते हैं तो मैंने उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दिया, आप ले सकते हैं, या आप उसको आप इसको वेट करवा करके भी कोई भी शॉप से ले सकते हैं। तो देखिए मैंने इसको एक बॉक्स रख दिया और इसको रख करके वेट करके मैंने साइड का बटन दबा दिया ताकि बिल्कुल जीरो हो जाए। और उसके बाद मैंने दालचीनी डाला है, तो मैंने दस ग्राम दालचीनी लिया है। तो इसमें क्या है, एक गुना लेना है दालचीनी, उसका डबल इलायची, उसका डबल आगे बताऊंगी क्या क्या है। तो इसको बीस ग्राम लेंगे ग्रीन इलायची, इसको भी मैंने वेट कर लिया। देखिए बीस ग्राम हो गया ये, यानी उसका दुगना। एक भाग लेना है दालचीनी तो दूसरा दो भाग लेना है इलायची। अब लेना है मेरे को पीपली, तो पीपली मेरे पास साबुत नहीं मिला फ्रेंड्स, इसका पाउडर मैंने लिया है, तो इसको भी ले सकते हैं। तो इस तरह इसका पाउडर होता है, तो आपको दिखा दूंगी कि पीपली कैसा होता है। और इस ये पचास ग्राम का है, तो मैं इसको दस चालीस ग्राम इससे वेट करके मैं निकाल लूँगी। तो आप ये भी ले सकते हैं, कोई भी शॉप में मिलता है। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह का पिपली होता है, आप ये तो या तो साबुत पिपली ले लीजिए और उसको ग्राइंड कर लीजिए। तो देखिए मैं इसको चालीस ग्राम का बॉक्स में डाल दिया, चालीस ग्राम, और उसको वेट कर लिया मैंने ताकि दस ग्राम उसको अलग कर लिया। अब ले लेंगे बंसलोचन। तो बंसलोचन क्या होता है फ्रेंड्स, ये बांस के अंदर पाया जाता है, यानी बांस को कट करके, और सब बांस में नहीं होता, कोई कोई बांस में पाया जाता है और इसको कट करके निकाला जाता है। ये इसमें बहुत सारे कैल्शियम आयरन पाया जाता है और ये इजीली कोई भी ग्रोसरी शॉप में मिल जाता है। तो इसको ले लेंगे। तो इसका डबल लेना है, जितना आपने लिया पीपली उसका डबल लेना है। तो मैं इसको एटी ग्राम ले लेती हूँ। तो देखिए इसको वेट करके मैं एटी ग्राम कर लिया है। तो एटी ग्राम लिया मैंने। अब इसका डबल लेना है मिश्री। तो आप या तो शुगर से भी बना सकते हैं, लेकिन मिश्री से बनाएंगे, ये मिश्री से ही बनता है और मिश्री खांसी या सर्दी के लिए, कोल्ड कफ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो इस तरह का मिश्री ले लीजिए, या तो आपके पास धागा के पास धागा का मिश्री है तो वो भी ले सकते हैं। तो मैं इसको 160 ग्राम यानी 160 ग्राम वेट कर लेती हूँ। तो देखिए 160 ग्राम हो चुका है। अब इसको सारे को ग्राइंड करना है, या तो आप एक साथ ग्राइंड कर लीजिए या तो अलग अलग ग्राइंड कीजिए। तो मैं इस ग्राइंड करके दिखाती हूँ। तो मैंने देखिए ग्राइंडर जार ले लिया है। अब इसमें डालेंगे दालचीनी।
तो ये मसाले जो दालचीनी, इलायची या पिपली अगर आपको साबुत मिला है तो तीनों मसालों को आप एक साथ ग्राइंड कर लीजिए पहले। तो मैं दालचीनी और इलायची को ग्राइंड कर लेती हूँ। तो देखिए मैंने ग्राइंड कर लिया है। अब इसमें डालना है पिपली, लेकिन पिपली का पाउडर है तो मैं इसको अभी रहने देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने बंसलोचन लिया है, तो बंसलोचन को डालेंगे। आप इसके साथ मिश्री भी डाल सकते हैं, अगर जार आपका बड़ा है तो मिश्री भी डाल करके ग्राइंड कर लीजिए, लेकिन मैंने अलग ग्राइंड किया है। पहले बंसलोचन को ग्राइंड किया, देखिए बिल्कुल महीन हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे मिश्री को। तो मिश्री को मैंने तोड़ करके थोड़ा सा छोटा छोटा टुकड़ा कर लिया ताकि ग्राइंड होने में दिक्कत ना हो, और इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो जैसा कि मैंने बताया ना फ्रेंड्स कि अगर बड़ा जार है तो आप मिश्री और बंसलोचन, पिपली पाउडर सब डाल दीजिए। तो मैंने मिश्री को भी ग्राइंड कर लिया। अब पिपली जो पाउडर है उसको भी डाल देंगे, या तो आप इसको मिक्स कर लीजिए, ग्राइंड करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ग्राइंड करेंगे तो अच्छी तरह से ये मिक्स हो जाएगा। तो देखिए मैंने ग्राइंड कर लिया है। अब इसको एयर टाइट बोतल में भर करके रख दीजिए और इसको एक साल तक यूज़ कर सकते हैं। जब भी सर्दी खांसी जैसा हो, किसी भी एज को, बच्चे को, बड़े को, किसी को भी आप दे सकते हैं इसको। और या भूख कम लग रहा हो तो उसमें भी बहुत ही फ़ायदा करता है। तो मैं इसको बोल में निकाल लेती हूँ और देखिए कितना पाउडर ये फाइन हो चुका है फ्रेंड्स, यानी महीन बिल्कुल ग्राइंड हुआ है। आप इसको कैसे यूज़ करना है, मतलब आपको कैसे यूज़ करना है मैं भी आगे बताऊंगी कि और किस चीज़ के साथ खाना है इसको भी मैं बताऊंगी कि कैसे खाना है और कि कितना लेना है। तो चलिए मैं बताती हूँ कि कैसे यूज़ करना है। तो मैंने एक कटोरी ले लिया है और उसमें हाफ टी स्पून ले लेंगे सितोपलादि चूर्ण यानी पाउडर, और उसमें एक टी स्पून ले लेंगे यानी वन टी स्पून ले लेंगे छोटा चम्मच से हनी यानी जो शहद होता है ना उसको ले लेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से, क्योंकि जो पाउडर है ना बंसलोचन का पाउडर थोड़ा हवा में ज़्यादा उड़ता है और नाक में जाने से थोड़ा प्रॉब्लम होता है। इसको किसी चीज़ के साथ मिक्स करके, किसी चीज़ के साथ मिक्स करने मतलब या तो हनी के साथ मिक्स कीजिए या तो आप घी के साथ भी खा सकते हैं मिक्स करके, लेकिन हनी के साथ ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो देखिए मिक्स हो चुका है। अब इसको चाट चाट के खाना है फ्रेंड्स, नहीं ऐसा है कि एक चम्मच लिया और इसको खा गया। इसको चाट चाट के खाएंगे तो ज़्यादा फ़ायदा करेगा। और खाने के बाद एक घंटे तक इसको पानी नहीं पीजिए, और या तो रात में लेंगे तो ज़्यादा फ़ायदा करेगा। आप ले करके रात में सो जाइए। और भूखे पेट लेने से थोड़ा सा गैस का प्रॉब्लम हो जाता है फ्रेंड्स, इसलिए खाना खाने के एक घंटे बाद ही आप इसको लीजिए या खाने खाने के बाद ही लीजिए। तो अगर आपको मेरी चूर्ण का recipe पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, और कमेंट भी कीजिएगा फ्रेंड्स, और जितना हो सके शेयर कीजिएगा ताकि सभी को फ़ायदा मिले। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ।